Dear student and viewers, अस्सलाम वालेकुम। क्लास सेवन सब्जेक्ट साइंस के लेक्चर थर्ड लेके आई हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने फर्स्ट और सेकंड लेक्चर को मिस नहीं किया होगा, उसको देखा होगा। तो स्टूडेंट्स हम पढ़ रहे थे कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन plants में पढ़ रहे थे। तो इसमें हमने चार जो टाइप्स हमने पढ़ा, डिस्कस किया। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हमने फर्स्ट पढ़ा binary fission, budding, fragmentation, spore formation, ये चार पढ़ लिया हमने। तो आज पढ़ेंगे हम वेजिटेटिव प्रोपगेशन। तो स्टूडेंट्स, वेजिटेटिव प्रोपगेशन जो वेजिटेटिव पार्ट्स को हमने थोड़ा एक्सप्लेन किया था, वेजिटेटिव पार्ट्स किसको कहते हैं। तो वेजिटेटिव पार्ट्स plants के जो रूट, स्टेम, लीव्स जो मोस्टली plants में प्रेजेंट होता है उनको हम क्या बोलते हैं, वेजिटेटिव पार्ट्स बोलते हैं। तो वेजिटेटिव प्रोपगेशन है क्या? वेजिटेटिव प्रोपगेशन ये एक ऐसा प्रोसेस है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के जिसमें वेजिटेटिव पार्ट से ही एक नया इंडिविजुअल का डेवलप होता है। तो उसी को, इस प्रोसेस को क्या बोलता है, वेजिटेटिव प्रोपगेशन। जो वेजिटेटिव पार्ट्स कौन था, स्टेम, रूट, लीव्स, बड्स, ये सब वेजिटेटिव पार्ट्स था। तो उनसे एक नया इंडिविजुअल अराइज होना, इस प्रोसेस को हम क्या बोलता है, वेजिटेटिव प्रोपगेशन बोलता है। तो यहाँ पे लिखा है it is a type of asexual reproduction in which new plant produced from root, stem, leaves and buds. Since reproduction is through vegetative parts of the plant is known as vegetative reproduction. तो इसलिए इस प्रोसेस को क्या कहा है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन कहा, क्योंकि वेजिटेटिव पार्ट से एक नया इंडिविजुअल अराइज होता है। तो वेजिटेटिव प्रोपगेशन का भी बहुत सारे सब टाइप्स है। तो इसमें है बाय रूट्स। बाय रूट मतलब किसमें होता है, एग्जाम्पल एक दो लिया है। तो root help in propagation, vegetative propagation. Roots हमें मदद करते हैं वेजिटेटिव प्रोपगेशन में, तो एक नया न्यू इंडिविजुअल्स प्रोड्यूस करने में। तो बाय रूट से किसमें होता है, example sweet potato, dahlia etcetera, इसमें बाय रूट एक नया इंडिविजुअल प्रोड्यूस होता है। तो बाय स्टेम से होता है, underground stem produce new plants from their buds. By stem से भी एक नया नया इंडिविजुअल्स प्रोड्यूस होता है। तो स्टेम का भी बहुत सारे मॉडिफाइड स्टेम है, different modified stem like tubers, bulb, rhizomes and corms.
तो ये भी बहुत सारे मॉडिफाइड स्टेम है, उनसे एक, उनसे नया इंडिविजुअल प्रोड्यूस होता है। तो किसमें ट्यूबर्स में को एग्जांपल क्या है, बल्ब में कौन सा एग्जांपल आएँगे, तो इसको थोड़ा डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट्स जो ट्यूबर्स ट्यूबर्स में आ, जो ट्यूबर्स से एक नया इंडिविजुअल प्रोड्यूस करते हैं, एग्जांपल इसमें है पटाटो। पटाटो एग्जांपल ये एक पटाटो। तो आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स इसमें बड्स यहाँ पे ग्रो हो रहा है, तो उनको हम क्या कहता है, आई बोलता है। तो जब हम ये हम सॉइल में बरी करते हैं या उसको कट करके जहाँ पे आए हैं उनको कट करके हम बरी करेंगे सॉइल में, तो एक नया इंडिविजुअल यहाँ से ग्रो हो जाएगा। तो ये पटाटो में क्या होता है, बाय ट्यूबर ट्यूबर से होता है। तो ऐसे वैसे ही राइजोम्स, राइजोम एग्जांपल जिंजर, जो अदरक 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 में ऐसे न्यू प्लांट प्रोड्यूस होता है। तो बल्ब बल्ब में ऑनियन में होता है, कॉम होता है, कल कोलोकेशिया में होता है। तो ये था वेजिटेटिव प्रोपगेशन बाय स्टेम। और बाय लीव्स में in case of plant like Bryophyllum small buds arise. Small bud arises along the margin of the leaf which later give rise to new plant. Bryophyllum के plants में क्या होता है, स्मॉल बड एराइज होता है। कहाँ से, मार्जिन ऑफ लीफ। आपको पता है मार्जिन ऑफ लीफ किसको कहते हैं, तो ये है एक लीफ, तो मार्जिन ऑफ लीफ आपको दिखाएँगे। तो ऐसे ऐसे जो बाहर की जो इस बाहर के जो लाइन को हम क्या बोलते हैं, मार्जिन ऑफ लीफ कहते हैं। तो ब्रायोफाइलम के जो लीफ में क्या होता है, मार्जिन ऑफ लीफ से एक मतलब वहाँ से बड निकालना स्टार्ट होता है, यहाँ से यहाँ से बड निकालना स्टार्ट होता है, यहाँ से यहाँ से, तो वहाँ से ही एक नया प्लांट प्रोड्यूस होता है। जब नया प्लांट प्रोड्यूस होता है तो ये लीफ क्या होता है, फॉल ऑफ मतलब डेथ होता है। तो ये था ये था स्टूडेंट्स। तो इंशाल्लाह कल हम अपना लेक्चर कंटिन्यू रखेंगे और इसके बगैर भी मैं एक वीडियो का लिंक अपलोड करूँगी, तो शेयर करूँगी, तो आप लोग उसको भी देखना। इसमें उस वीडियो में दिखा रहा है कि ब्रायोफाइलम के लीव्स कैसे एक नया प्लांट प्रोड्यूस करते हैं, तो उसको भी ज़रूर देखना। तो थैंक यू स्टूडेंट्स।